Hello cadets, welcome back. Edu Mansion में आपका स्वागत है। Edu Mansion में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। ये वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को मेरी और sourabh sir की तरफ से Happy New Year. नया साल है पर ध्यान रखना है कि एग्जाम भी करीब है। 9 जनवरी 2022 को आप लोगों की Sainik School की परीक्षा है, जिसे हम कहते हैं A I S S double E exam, यानी कि all India Sainik school entrance exam. तो A I S S double E का प्रिपरेशन आप पिछले एक साल से कर रहे हैं और हमारे साथ जुड़े हुए हैं। ऐप में आपने कोर्स देख रखा है और लाइव हम आते हैं तो आप यूट्यूब पे हमसे कनेक्टेड रहते हैं। तो अल्टीमेटली ये वीडियो का टारगेट है कि मैं आप लोगों को बताऊं कि अभी से लेकर 9 तारीख तक आपको क्या-क्या इंपॉर्टेंट काम करने हैं, क्योंकि एग्जाम से पिछले 10 दिन जो होते हैं वो सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं। ऑफ कोर्स उससे पहले आपने पढ़ाई की होगी, मैं ऐसा उम्मीद करके चल रहा हूं, क्योंकि मेरे बच्चे हैं आप लोग, तो आप लोगों ने प्रिपरेशन फुल टू फुल कर ली होगी, तो डरने की कोई बात नहीं है। फटाफट से कुछ टिप्स लेंगे और उसके बाद समझेंगे कि 9 तारीख को एग्जाम फोड़ देंगे। कैसे फोड़ना है एग्जाम, एग्जाम में आग लगा देना है, और ये आग लगाना मैं सिखाऊंगा। एक्चुअल में आग नहीं लगाना है, माचिस नहीं मारना है, ठीक है। पढ़ना है अच्छे से और एग्जाम क्रैक करना है। इसके लिए टिप्स सुनो फटाफट। पहला चीज, आप लोगों को सिटी अलॉटेड हो चुका है, कौन से शहर में आपका एग्जाम होने वाला है। तो आपका गोल ये होना चाहिए कि ट्रेन की टिकट अभी से बुक करा लो अगर आपने बुक नहीं कराई है तो, और शहर जो भी टार-, जो भी सिटी आपको अलॉट हुआ है Sainik School एग्जाम के लिए, उसे एक दिन पहले यानी कि 8 जनवरी को पहुंचे और एडमिट कार्ड आने के बाद आपको सेंटर मिल जाएगा और सेंटर विजिट करके आए। तो आपको डायरेक्ट 9 तारीख को विजिट करने नहीं जाना है, पहले 8 तारीख को आप जाके देख के आए कि कहां पर सेंटर है, कौन सा रास्ता है, कितना देर लगता है आपके होटल से या आपके घर से एग्जाम सेंटर पहुंचने में। ये हो जाने के बाद अगले 3 ध्यान से मेन चीजें मैं बताने जा रहा हूं जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, वो सुनिए। पहला टिप है, आपको 2 बजे से लेकर 4:30 बजे तक, जो कि एग्जाम का टाइमिंग होगा Sainik School का 9 तारीख को, आज से लेकर 9 तारीख तक आपका टारगेट ये अल्टीमेट होना चाहिए कि डेली 2 बजे से लेकर 4:30 बजे तक पढ़ाई करने बैठेंगे बिना उठे, ना वॉशरूम जाना है, ना पानी पीना है, कुछ नहीं। 2 से 4:30, 2.5 घंटे कंटिन्यूअस बैठना है, ताकि अगले एक हफ्ते में आपकी हैबिट बन जाए कि आपका जो दिमाग है वो 2 बजे से लेकर 4:30 बजे तक एकदम फोकस के साथ काम करे। फर्स्ट टिप कंप्लीटेड। दूसरा टिप है Previous Year क्वेश्चंस। पिछले पुराने साल के जितने भी क्वेश्चंस आए हैं 2020, 2019, 2021, हर किसी ईयर के क्वेश्चन पेपर निकालिए इंटरनेट से और उसमें सारे के सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करके देखना शुरू कर दीजिए। क्योंकि मैंने खुद देखा है अपने पास्ट के करियर में, जितने भी मैंने Sainik School के बच्चों को पढ़ाया है, जिनका सिलेक्शन Sainik School में हुआ है, 99% ऑफ the time बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो पिछले 10 साल के क्वेश्चन पेपर से ही डायरेक्ट उठा के इस साल के पेपर में डाल दिए जाते हैं, यानी कि रिपीटेड क्वेश्चन आते हैं। तो पिछले 10 साल का, 15 साल का Previous Year आप पढ़ोगे तो आपको ऑटोमेटिकली बहुत सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे जो इस साल आने वाले हैं। तो Previous Year क्वेश्चन भी लगाना है, second tip completed. Third tip पे आते हैं जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, टेंशन नहीं लेना है।
टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट टिप है। टेंशन क्यों नहीं लेना है एग्जाम के लिए? क्योंकि आपको पता है आपने कितनी प्रिपरेशन की है। तो कहने का मतलब एग्जाम 9 तारीख को नहीं है, एग्जाम तो एक तरीके से हो चुका, आपको सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो ये डर हटाना है, टेंशन हटाना है, तो क्या करो, विजुअलाइजेशन। अगले 7 से 8 दिन आपका ये गोल होना चाहिए कि सोने से पहले आप दिमाग में आंख बंद करें और इमेजिन करें कि आप एग्जाम सेंटर में बैठे हुए हैं और इमेजिन करें कि आपके सामने क्वेश्चन पेपर आया है और क्वेश्चन पेपर में वही क्वेश्चंस आए हैं जो आपको आते हैं, जो मैंने और sourabh sir ने आपको ऑलरेडी पढ़ा रखा है। ये आपको डेली करना है, इससे आपका ब्रेन एक्टिवेट हो जाएगा, जिसकी वजह से एग्जाम टाइम पे आपको डर नहीं लगेगा और जो क्वेश्चंस बनने वाले हैं वो बनेंगे ही। कई बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट डर के मारे बनते हुए क्वेश्चन खराब करके आ जाता है। तो आपको डेली क्या करना है, शाम को सोने से पहले विजुअलाइजेशन, इमेजिन, इमेजिन, इमेजिन। इन टिप्स के बाद मुझे ऐसा नहीं लगता है कि Sainik School में सिलेक्शन आपका मुश्किल है। AISSEE का एग्जाम 9 जनवरी 2022 को है और मैं गारंटी दे रहा हूं कि आप सारे के सारे बच्चे, आप सबका सिलेक्शन होना ही होना है। ऐप से अगर आपने पूरे के पूरे वीडियोस देख लिए हैं, सारा क्वेश्चन पेपर जो हमने सॉल्व कराया है कर लिया है, और अभी जब भी लाइव जा रहे हैं आप लाइव के वीडियोस देख रहे हैं, तो ultimately the truth is you are going to become a cadet और उसके बाद आगे चल के आप बनेंगे हमारे देश के ऑफिसर्स, लेफ्टिनेंट, कैप्टन, ब्रिगेडियर, सब आप बनेंगे। मुझे प्राउड है कि मैं ऐसे बच्चों को पढ़ा रहा हूं जो हमारे देश की सेवा करेंगे कल को। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और धन्यवाद। जय हिंद।